नमस्कार, आप देख रहे हैं Giridih का बेहद लोकप्रिय एवं विश्वसनीय न्यूज चैनल सिटी न्यूज। मैं अंकिता बर्दियार आप सभी का स्वागत करती हूं सिटी न्यूज के इस अंक में। आइए नजरें डाल लेते हैं आज की सुर्खियों पर।
इस हेडलाइन के प्रायोजक हैं Savitri dental and implant centre. यहां डॉक्टर मोहित कुमार द्वारा कराएं अपने दांतों का बेहतर इलाज। पता H E high school, court road, Giridih. Irfania dental hospital and pathology में डॉक्टर ए अली सिद्दीकी एवं डॉक्टर फरहत जबीन द्वारा दांतों के संपूर्ण समस्याओं का पाएं निदान। पता main road, Pachamba, Giridih. Central pharma यानी कि दवाइयों का जंक्शन, जहां चौबीस घंटे अनुभवी चिकित्सक आपके स्वास्थ्य की देखभाल के लिए उपलब्ध हैं एवं हर प्रकार की दवाइयों पर बारह परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट दिया जाता है। पता याद रखें, central tower, Pachamba road, Bodo, Giridih.
Plus two उच्च विद्यालय पचम्बा में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी के द्वारा सात सौ अस्सी बालिकाओं के बीच साइकिल का किया गया वितरण। GAIL India limited New Delhi C S R से जिला को करवाया गया है साइकिल उपलब्ध। Giridih बेंगाबाद एवं गांधी प्रखंड के छात्राओं को मिला इसका लाभ। कला संगम Giridih के तत्वाधान में आयोजित तीन दिवसीय नाटक, शास्त्रीय नृत्य, लोक नृत्य प्रतियोगिता का हुआ समापन। बेहतर प्रदर्शन करने वाले कलाकारों को किया गया सम्मानित। जगदीश प्रसाद कुशवाहा की स्मृति में हर साल किया जाता है कार्यक्रम। आगामी लोकसभा चुनाव में मतदाता भागीदारी बढ़ाने के उद्देश्य से सिविल कोर्ट में किया गया जागरूकता कार्यक्रम। कर्मियों को दिलवाया गया मतदाता प्रतिज्ञा शपथ का पाठ। डी सी ने बार एसोसिएशन के प्रतिनिधियों के साथ की बैठक। सरस्वती शिशु विद्या मंदिर में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने विद्यालय में दो भवन का की शिलान्यास। प्रधानाचार्य आनंद कमल ने मंत्री को पुष्प गुच्छ देकर किया स्वागत। कई गणमान्य लोगों की रही उपस्थिति। और बुढ़ियाडीह में श्री श्री एक सौ आठ श्री अंजनी पुत्र बालाजी मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा सह पंच दिवसीय यज्ञ की हुई शुरुआत। निकाली गई भव्य जल यात्रा। कथा और रामलीला का भी किया गया आयोजन। पंद्रह मार्च को होगा यज्ञ की समाप्ति।
C M school of excellence Pachamba परिसर में सोमवार को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी के हाथों बालिकाओं के बीच साइकिल का वितरण किया गया। GAIL India limited New Delhi के सी एस आर मद से जिला को सात सौ अस्सी बच्चियों के लिए साइकिल उपलब्ध कराई गई। साइकिल वितरण के अवसर पर जिला परिषद अध्यक्ष मुनिया देवी, जनप्रतिनिधि कामेश्वर पासवान, जिला शिक्षा पदाधिकारी वसीम अहमद, जिला योजना पदाधिकारी अनंत कुमार मिश्रा, जिला शिक्षा अधीक्षक मुकुल राज, सहायक कार्यक्रम पदाधिकारी अभिनव कुमार उपस्थित हुए। इसी दौरान मंत्री ने छात्राओं एवं उनके अभिभावकों को संबोधित करते हुए बताया कि बालिकाओं को साइकिल उपलब्ध कराने से बालिकाओं को विद्यालय में ठहराव सुनिश्चित होगा और ड्रॉप आउट कम होगा, बालिकाएं आगे आगे की शिक्षा प्राप्त कर पाएंगे। वहीं जिला परिषद अध्यक्ष मुनिया देवी द्वारा बताया गया कि केंद्र सरकार शिक्षा के लिए कई योजनाएं संचालित कर रही हैं। साइकिल बालिकाओं के सशक्तिकरण में कारगर सिद्ध होगा। स्वागत भाषण जिला शिक्षा पदाधिकारी वसीम अहमद द्वारा दिया गया एवं धन्यवाद ज्ञापन जिला शिक्षा अधीक्षक द्वारा दिया गया। कला संगम Giridih के तत्वाधान में सवेरा सिनेमा हॉल में आयोजित तीन दिवसीय नाटक शास्त्रीय नृत्य लोक नृत्य प्रतियोगिता का समापन हो गया। यहाँ नाटक में प्रथम प्याज के फूल ड्रामाटर्जी दिल्ली, द्वितीय सहयापन ख्याल खोला वेस्ट बंगाल, तृतीय a kind of pregnancy youth theatre group Uttar Pradesh, चतुर्थ अश्वत्थामा निशाना जमशेदपुर, पंचम उसके साथ प्रांसगिक रीवा मध्य प्रदेश, सांत्वना कैनवास की मौत दी रंग Giridih व शून्य पंजुरी नटराज नृत्य परिषद उड़ीसा को दिया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार नाटक अश्वत्थामा के दशरथ हांसदा को प्रथम, ए काइंड ऑफ प्रेगनेंसी के शब्दाब खान को द्वितीय, सह्यापन के विजय प्रमाणिक को तृतीय व कैनवास की मौत के पुरुषोत्तम दास को सांत्वना पुरस्कार दिया गया। सर्वश्रेष्ठ सह अभिनेता का पुरस्कार नाटक उसके साथ के आलोक शुल्क को प्रथम, प्याज के फूल के मोहम्मद आकिब को द्वितीय, शून्य पंजुरी के प्रवीर जैना को तृतीय, प्याज के छिलके के आफ्ताब जिलानी को सांत्वना पुरस्कार दिया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार नाटक प्याज के फूल के गौरी गुप्ता को प्रथम, ए काइंड ऑफ प्रेगनेंसी के प्रिया रॉय को द्वितीय, सह्यापन के लावण्या सरकार को तृतीय व कैनवस की मौत के श्रुति सिन्हा को सांत्वना पुरस्कार दिया गया। मौके पर कला संगम की स्मारिका सर्जना का विमोचन मुख्य अतिथि संरक्षक राजेंद्र बगेड़िया, सतविंदर सिंह सलूजा, स्मारिका के प्रधान संपादक राकेश सिन्हा, सचिव सह प्रबंध संपादक सतीश कुंदन, संपादक सुनील मंथन शर्मा, उपाध्यक्ष पंकज ता, अंजनी सिन्हा, राजीव सिन्हा, सह सचिव शिवेंद्र सिन्हा, मदन मंजवे, सह संयोजक राजेश सिन्हा, मुख्य सलाहकार कृष्णा सिन्हा, कानूनी सलाहकार विशाल आनंद, कार्यालय प्रभारी मनोज कुमार मुन्ना, निर्देशक अशोक मानव, मोहम्मद निजाम, शिवलाल सागर आदि ने संयुक्त रूप से किया। इसी मौके पर कला संगम के संरक्षक पदाधिकारी व आजीवन सदस्यों सहित स्मारिका का प्रधान संपादक राकेश सिन्हा, संपादक सुनील मंथन शर्मा व मीडिया प्रभारी विनोद शर्मा को भी सम्मानित किया गया। इस पूरे महोत्सव में नाट्य प्रमुख नीतीश आनंद, नृत्य निर्देशक दिव्या सहाय, अजय शिवानी, रवीश आनंद, अनुपम किशोर, स्वाति सिन्हा, शीलधर प्रसाद, शुभम विकास रंजन, आकाश सिद्धांत रंजन, सौरभ रंजन, सुमित इंद्रजीत, कांति साहा आदि का कार्य बहुत ही सराहनीय रहा। आगामी लोकसभा चुनाव में मतदाता भागीदारी बढ़ाने के उद्देश्य से सोमवार को सिविल कोर्ट के बार एसोसिएशन के सभागार में एक जागरूकता कार्यक्रम किया गया। यहां सभी सदस्यों व अन्य कर्मियों को मतदाता प्रतिज्ञा शपथ पाठ कराया गया। स्वीप कार्यक्रम के तहत जिला निर्वाचन पदाधिकारी नमन प्रेश लकड़ा ने बार एसोसिएशन के प्रतिनिधियों के साथ एक बैठक भी की। इस दौरान स्वीप से जुड़े दायित्वों के संबंध में जानकारी दी गई। इस दौरान कार्यक्रम में आई ए एस प्रशिक्षु, बार एसोसिएशन के अध्यक्ष, सचिव, उप निर्वाचन पदाधिकारी, जिला समाज कल्याण पदाधिकारी, बार एसोसिएशन के सदस्य प्रतिनिधि, हेल्प डेस्क मैनेजर समेत सभी संबंधित अधिकारी उपस्थित थे। मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल जिला निर्वाचन पदाधिकारी श्री लकड़ा ने स्वीप एक्टिविटी के तहत किए जा रहे कार्यों की विस्तृत जानकारी दी। साथ ही वर्तमान में मैं सत्यापित मतदाता हूं एवं मैं मतदान हेतु तैयार हूं अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत मतदाता अपने मतदान केंद्र में जाकर अथवा स्वयं वोटर हेल्पलाइन ऐप के माध्यम से अपना एवं अपने परिवार के अन्य अर्हता युक्त व्यक्ति का नाम मतदान सूची में पंजीकृत है का जांच कर सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति अथवा उनके परिवार के अन्य अर्हता युक्त व्यक्ति का नाम मतदाता सूची में पंजीकृत नहीं है तो वे अपना नाम मतदाता सूची में पंजीकृत करने हेतु प्रपत्र छह में आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही बताया गया कि मतदाता सूची में किसी प्रकार का संशोधन अथवा वोटर कार्ड बदलने हेतु प्रपत्र आठ में आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने वोटर हेल्पलाइन ऐप के महत्व, सीविजिल ऐप एवं फेक न्यूज की पहचान हेतु वेबसाइट व अन्य माध्यमों की जानकारी दी।
Giridih का बहुत फेमस मिठाई। जी सर।
नमस्कार, आज हम लोग Giridih डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के प्रांगण में आए हुए हैं। मूल तौर पे आज हम लोग ई सी आई के SVEEP activity, systematic voters education and electoral participation, यानी कि प्रचार प्रसार के लिए आ, आ, हमारे अधिवक्ता साथियों के बीच में आए हैं। इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी थी जो कि बार एसोसिएशन के माध्यम से हमारे जितने भी अधिवक्ता साथी हैं, जितने भी कोर्ट क्लर्क्स हैं, जितने भी प्रार्थी हैं जो कि इससे जुड़े हुए हैं, वो सब इससे आच्छादित हो और जो चुनाव का जो जो पूरी प्रक्रिया है, लोकतंत्र का महापर्व है, उसमें अपना ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी दे सकें।
संघ के मेन हॉल में डी सी साहब की अध्यक्षता में एक स्वीप कार्यक्रम के तहत एक सेमिनार का आयोजन किया गया था। इसका बेसिक पर्पस था कि कैसे लोगों को जागरूक किया जाए, स्वीप कार्यक्रम के तहत कैसे लोगों को जागरूक किया। Probationer I A S ma'am Deepesh Kumari ji ने अपनी बातों को रखा। हम लोगों ने बड़े गौर से उनकी बातों को सुना और इस बात को हम लोग काफ़ी इसका प्रचार प्रसार भी करेंगे ताकि लोगों में इलेक्शन के समय में जागरूकता पैदा हो, अधिक से अधिक संख्या में लोग अपने घरों से बाहर निकलें और वोट में पार्टिसिपेट करें।
एक मतदाता जागरूकता पर कार्यक्रम था और आप देख रहे थे कि सारे लोगों ने आकर के जो जिला प्रशासन के अधिकारी हैं, निर्वाचन अधिकारी हैं और डी सी साहब हैं, लोगों को ये बताया कि किस तरह से मतदान के दिन आपको मतदान में हिस्सा लेना है, भाग लेना है। इसी पर एक कार्यशाला थी और बहुत ही बेहतर तरीके से जो पदाधिकारी आए थे उन लोगों ने लोगों को बताया कि मतदान में निष्पक्ष, निर्भीक और स्वतंत्र होकर के मतदान करें। हम प्रशासन को बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं कि उन्होंने एक अच्छी चीज़ों पर लोगों को अवेयर किया है, जागरूक किया है। बहुत धन्यवाद।
बरगंडा स्थित सरस्वती शिशु विद्या मंदिर में सोमवार को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने विद्यालय में दो भवन का शिलान्यास किया। प्रधानाचार्य आनंद कमल ने मंत्री को पुष्पगुच्छ देकर स्वागत किया। मौके पर अन्नपूर्णा देवी ने कहा कि भारत के प्रधानमंत्री के नेतृत्व में बच्चों को बेहतर शिक्षा देने का प्रयास जारी है। विद्या भारती के विद्यालयों में बच्चों के चरित्र निर्माण, राष्ट्रभक्ति से ओतप्रोत एवं अत्याधुनिक जानकारी के साथ शिक्षा दी जाती है। यहाँ से पढ़कर निकलने वाले बच्चे राष्ट्रभक्ति के साथ साथ जिम्मेवार इंसान बनते हैं। प्रधानमंत्री के नेतृत्व में भारत नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है। प्रधानमंत्री के विकसित भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने के साथ साथ राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस पर इन्होंने अपनी बातों को रखा। धन्यवाद ज्ञापन विभाग प्रमुख ओम प्रकाश सिन्हा एवं मंच संचालन अजीत मिश्रा ने किया। मौके पर सांसद प्रतिनिधि दिनेश यादव, समिति उपाध्यक्ष डॉक्टर सतीश्वर प्रसाद सिन्हा, नगर संचालक विजय जैन, संतोष गुप्ता, प्रखंड सांसद प्रतिनिधि नरेश बर्णवाल, डॉक्टर रवि महर्षि, रामजी प्रसाद, सीए राकेश कुमार, बृजनंदन प्रसाद, लखनलाल बर्णवाल, प्रकाश सेठ, नलीन कुमार, समस्त आचार्य दीदी एवं उनकी काफी संख्या में नगर के गणमान्य उपस्थित रहे।
आज हम लोग ऐसे समय पे यहाँ पे उपस्थित हुए हैं जब भारत आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और इस अमृत काल में जैसा कि अभी उद्घोषक जी ने कहा कि देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी लगातार भारत को नित्य नई ऊंचाइयों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। मेरे लिए भी सौभाग्य की बात है कि आप एक के बाद एक जो ऐतिहासिक निर्णय इस सदन में हुए हैं, उस सदन में साक्षी बनने का हमें अवसर मिला है। और निश्चित रूप से जिस तरह से भारत नई कीर्तिमान स्थापित कर रहा है, आने वाले समय में जो लक्ष्य माननीय प्रधानमंत्री जी का है विकसित भारत का, इस विकसित भारत के लक्ष्य को पूरा करने के लिए उन्होंने चार आयाम तय किए। उसमें सबसे पहला आयाम युवा, दूसरा महिला, तीसरा किसान, चौथा गरीब। और इसी आयाम को आगे बढ़ाने के लिए देश के अंदर तीस वर्षों के बाद राष्ट्रीय नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम से हम बच्चों को कैसी शिक्षा देंगे।
बुढ़ियाडीह में श्री श्री एक सौ आठ श्री अंजनी पुत्र बालाजी मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा सब पांच दिवसीय महायज्ञ की शुरुआत सोमवार को जल यात्रा के साथ हुई। पहले दिन मंदिर परिसर से काफी संख्या में लोगों की उपस्थिति में जल यात्रा निकाली गई। इस दौरान महिला और युवतियां सर पर कलश लेकर जल यात्रा में शामिल हुई। इस दौरान पुरुष और बच्चे भी उत्साहित होकर सनातनी झंडा लेकर जय श्री राम जय हनुमान का नारा लगा रहे। विधि विधान से जलाशय से जल भरकर मंदिर परिसर लाया गया। इसके बाद गणेश पूजा और विभिन्न प्रकार के पूजन करवाए गए। बताया गया कि बारह मार्च से चौदह मार्च तक विधि विधान से पूजा पाठ करवाई जाएगी। वहीं पंद्रह मार्च को मंदिर में बजरंग बली की प्राण प्रतिष्ठा के बाद हवन आरती करवाई जाएगी, जिसके बाद पूर्णाहुति और भंडारे का आयोजन होगा। बताया गया कि इस पांच दिवसीय यज्ञ के दौरान वृंदावन और अयोध्या से आए विद्वानों द्वारा भजन कीर्तन और भगवान की कथा का रसपान करवाया जाएगा। मौके पर चंदर वर्मा, नारायण वर्मा, रुपेश वर्मा, महेंद्र वर्मा, सुबोध वर्मा, मोहन महतो, विनय वर्मा, राजू वर्मा, अंकित राजपूत, ज्योतिष वर्मा, बलदेव वर्मा आदि लोग व्यवस्था में लगे हुए थे।
आज का ये विशाल कलश यात्रा जो आप इनके माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से देख पा रहे हैं, ये बुढ़ियाडी ग्राम, बुढ़ियाडी ग्राम, हरसिंगाडी ग्राम और इसके आसपास उदनाबाद, जमबाद, बोरंडिया, रानीडी, छाताटाड़, चुनका से सभी लोग, सभी कलश यात्री शामिल हुए हैं। और ये यज्ञ को, इस कलश यात्रा को सफल बनाने में इतनी भीड़ आए, इतने लोग आए, व्यवस्थित तरीके से चले, कहीं किसी को प्रॉब्लम ना हो, इसके लिए ये हमारे पूर्व वार्ड पूर्व मुखिया जी और वर्तमान वार्ड सदस्य विधायक प्रतिनिधि का काफ़ी योगदान, सराहनीय योगदान रहा है। साथ ही विधायक जी का इसमें महत्वपूर्ण योगदान रहा है सारा विधि व्यवस्था संभालने में।
आज जो देख रहे हैं कलश यात्रा, ये ग्राम बुढ़ियाडीह की ओर से निकाली जा रही है। बहुत सुंदर लग रहा है। जो यहाँ के बुढ़ियाडीह के लोग, जो कमेटी के लोग के द्वारा बहुत अच्छा व्यवस्था है। इसके कारण इतना जो देख रहे हैं रैली बहुत शांतिपूर्वक और सिस्टम ढंग से निकाली गई है और हम लोग मिलजुल के सहयोग करके और इसको संपन्न करने का प्रयास कर रहे हैं।
ताराटांड़ थाना क्षेत्र के जहानाबाद में सोमवार को सड़क हादसे में बाल बाल बचे गांडे के सी ओ बी डी ओ। बताया गया कि बराकर नदी से अवैध बालू उठाव की सूचना पाकर छापेमारी करने पहुंचे बी डी ओ निशांत तंजुम, सी ओ मनोज कुमार और एक अन्य वाहन में सवार ताराटांड़ थाना प्रभारी मुकेश कुमार पंडित मौके पर पहुंचे। इस दौरान सी ओ व बी डी ओ का वाहन अवैध बालू लदे ट्रैक्टर की चपेट में आने से क्षतिग्रस्त हो गया। बाद में अवैध बालू लदा ट्रैक्टर को जब्त कर ताराटांड़ थाना परिसर लाया गया, जहां बी डी ओ सी ओ के द्वारा उक्त ट्रैक्टर संचालक पर मामला दर्ज कराने की प्रक्रिया की गई।
Giridih कॉलेज में सोमवार को इनहागी the value of girl child विषय पर एक संगोष्ठी का आयोजन किया गया। बताया गया कि अब पूरा राष्ट्र महिला दिवस एवं पखवाड़ा मना रहा है। इस बीच Giridih कॉलेज के सभागार में आज इनहागी the value of girl child जैसे महत्वपूर्ण विषय पर संगोष्ठी संपन्न हुई। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग झारखंड सरकार के द्वारा निर्देशित उक्त कार्यक्रम के लिए Giridih कॉलेज के प्रोफेसर राजकुमार वर्मा, प्रोफेसर श्वेता कुमारी एवं छात्र अमित कुमार यादव तथा छात्रा अंजलि कुमारी विगत माह में रांची से प्रशिक्षण लेकर आए थे। इन्होंने भी छात्राओं को बालिका के मान सम्मान हेतु कॉलेज में कई कार्यक्रम कराने की योजना बनाई।
इस अवसर पर श्री ब्रजवेन कुमार, समन्वयक एच आर डी झारखंड सरकार, मुख्य वक्ता थे तथा अध्यक्षता प्राचार्य डॉक्टर अनुज कुमार ने की। अध्यक्षीय भाषण में प्राचार्य ने कहा कि सरकार की विभिन्न योजनाओं का उद्देश्य लैंगिक असमानता को खत्म करना है। बालिका के संरक्षण एवं संवर्धन में समाज का विकास होगा। मुख्य वक्ता बजबिन कुमार ने बालिका का वर्तमान परिदृश्य पर विस्तृत रूप से प्रकाश डाला। मंच संचालन तथा मुख्य भाषण प्रोफेसर सतीश कुमार यादव ने कहा कि महिला के सशक्तिकरण के पूर्व उसका प्रारंभिक रूप बालिका पर हमारा ध्यान केंद्र होना चाहिए। प्रोफेसर विनीता कुमारी ने कहा कि नारी शक्ति ही देश शक्ति है। धन्यवाद ज्ञापन प्रोफेसर राजकुमार वर्मा ने किया। मौके पर professor Dhaneshwar Rajak, Rashmi Kumari, professor Arunima Singh, I Q A C coordinator doctor M N Singh, professor Sushila Chandra, professor Dharmendra Kumar Verma, professor Rajni Kumari एवं प्रोफेसर सरिता कुमारी तथा सैकड़ों की संख्या में विद्यार्थी उपस्थित थे।
आज Giridih कॉलेज में झारखंड सरकार के तकनीकी एवं उच्च शिक्षा विभाग के द्वारा निर्देशित एक विषय पर सारगर्भित सेमिनार और वर्कशॉप का आयोजन किया गया है। इस टॉपिक का विषय है enhancing the value of girl child. हम देखते आ रहे हैं बालिकाएं हर जगह असुरक्षित महसूस कर रही हैं अपने आप को, किस प्रकार उन्हें समाज में प्रतिष्ठित किया जाए, सम्मान दिया जाए और उनके विकास के लिए, उन्हें आगे बढ़ाने के लिए क्या कोशिश करें, इसी विषय पर आज का जो हमारा सेमिनार है। और इस विषय पर झारखंड से सरकार के एक कन्वीनर आए हैं श्री बलजीवन कुमार जी, हमारे मुख्य वक्ता हैं और बहुत सारे शिक्षक भी इस विषय पर, शिक्षिकाएं भी इस विषय पर अपनी अपनी बातों को रखेंगी। धन्यवाद।
जी नमस्कार, प्रणाम, जोहार आप सभी लोगों को। आज Giridih कॉलेज Giridih में हायर एजुकेशन के तरफ से एक सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसमें उस सेमिनार का टॉपिक था enhancing the value of girl child, कि कैसे हम लोग बालिका को समाज में आगे बढ़ाएंगे। तो वाकई एक बहुत अच्छा विषय है जो हम लोगों को मिला है और बच्चियों मंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूँगी हम सभी महिलाओं और बेटियों की ओर से। और इससे राजनीति में भी महिलाएं सक्रिय होकर अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकेंगी और इस तरह के टॉपिक आने से बेटियां बेटियों के बीच में जागरूकता फैलाई जा सकती है और बेटियां आगे बढ़ सकती है। तो मैं आप सभी लोगों से आग्रह करूंगी कि कभी भी बेटियों को नेतृत्व करने की क्षमता उनके अंदर अगर है तो उसको बढ़ावा देना है और अलग अलग क्षेत्रों में उनको बढ़ाना है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, मीडिया भाइयों को भी धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
गांडे के सितला गांव में सोमवार को एक घर में आगजनी से घर में रखी नकदी जेवरात समेत दो लाख पचास हजार की संपत्ति जलकर राख हो गई। बाद में ग्रामीणों की मदद से आग पर काबू पाया गया। बताया गया कि सिताला गांव में सोमवार को दिवाकर वर्मा के घर में अचानक आग लग जाने से घर नकदी, जेवरात, वस्त्र, अलमीरा समेत लगभग दो लाख पचास हजार की संपत्ति जलकर राख हो गई। वहीं भुक्तभोगी दिवाकर वर्मा ने बताया कि गाँव में शादी समारोह में पूरे परिवार गए हुए थे। इसी दौरान घर में आग लगने की सूचना मिली। आगजनी को देख ग्रामीण एकत्रित होकर आग में काबू पाया। जब तक आग में काबू पाया तब तक घर में काफी कुछ जलकर राख हो गया। सूचना पर गांडे पुलिस भी मौके पर पहुंची और जांच पड़ताल शुरू कर दी।
कुछ नहीं, अचानक देखते आग लग गया। अभी हम वहीं शादी बगल में लगा था, वहीं तुरंत गए थे, हम आधा घंटा पहले गए थे, उधर से आए तुरंत पूरा देखते हैं धुआं उड़ रहा है पूरा। आए जब तक तब तो पानी वानी लगाए तब तो पूरा जल गया सब।
क्या आग लगने का कारण कुछ पता चला है?
नहीं, उस तरह कुछ नहीं था वो घर में, लाइन वाइन भी कुछ नहीं था, पता नहीं अचानक।
पहले भी आग लगी थी?
नहीं, कभी नहीं।
नहीं, पहले कभी लगा था?
नहीं, कभी नहीं लगल पहले।
अभी कितना का संपत्ति आपका नुकसान हुआ?
लगभग सत्तर अस्सी हजार तो लगभग मुड़ी देना था। अभी उसके बाद फ्रिज व्रिज सब खत्म हो गया सब, और जेवर वेवर सब पूरा जो था सब कपड़ा था सब खत्म हो गया, सब कपड़ा भी सब जल के खत्म हो गया, बेड वेड सब खत्म हो गया।
रहने का दूसरा कोई घर है?
कुछ नहीं घर में।
जैसे हम लोग को पता चला, जैसे एक, एक घंटा पूर्व हम लोग को पता चला तो हम लोग आके यहाँ मतलब पता किए तो अभी देखे मतलब यहाँ के ग्रामीणों के द्वारा वो बहुत धन्यवाद के पात्र है। मतलब मतलब यथासंभव मतलब आग पर पा, काबू पा लिया गया है। इससे जहाँ से जैसे पता किया दिवाकर बाबू से भी पूछे, हम लोग अगर आकलन करते कम से कम ढाई लाख का संपत्ति इसका मतलब नुकसान हुआ। अस्सी पचासी हजार रुपये हमने यहाँ के लोगों से पता चल रहा है कि आलू, आलू जैसे आज मतलब यहाँ हजारी का गाड़ी आने वाला था, उसको पेमेंट करना था, दुकान दुकान में जाकर जो बेचता वो कैश दुकान में रखा था, वो कैश तो टोटल जल गया, फ्रिज जल गया, अलमारी जल गया और कागज पत्र जो था सब जल गया। और घर जो जिसमें रहता था सबसे बड़ी इन्वर्टर जल गया और जो घर दोनों रहता था दोनों घर जल गया।
और इन्वर्टर भी जल गया।
मैं यहाँ के प्रशासन से मांग करता हूँ, निवेदन करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ कि इसको आपदा के प्रबंधन के द्वारा जो राशि दी जाती है वो दिया जाए और साथ ही साथ इनको रहने के लिए एक अबू आवास भी दिया जाए, क्योंकि ये परिवार छतविहीन हो गया है। अब देख सकते हैं कि दोनों मकान जो था दोनों जल के खाक हो गया है।
हजारीबाग में आयोजित प्रमंडल स्तरीय रोजगार न्याय मार्च में शामिल होने भाजपा युवा मोर्चा के सैकड़ों कार्यकर्ता सोमवार को सीहोटी के आम बगान से बस द्वारा रवाना हुए। युवा समाज सेवी मनीष कुमार के नेतृत्व में दो सौ से अधिक संख्या में Giridih युवा हजारीबाग के लिए कूच किए। सभी युवाओं ने एक स्वर में इस युवा विरोधी जे एम एम सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए जमकर नारेबाजी किया। युवाओं ने तत्कालीन सरकार के प्रति काफी असंतोष व्यक्त करते हुए सरकार से युवाओं को उनका हक दिलाने की नाकामी को उजागर किया। युवा समाजसेवी मनीष वर्मा ने सभी युवाओं को नारा देते हुए आगामी चुनाव में इस सरकार को सत्ता से हटाने का संकल्प दिलाया। इस दौरान जे एस एस सी जैसे महत्वपूर्ण परीक्षाओं में प्रश्न पत्र लीक होने का मामला मुख्य रूप से युवाओं में आक्रोश का केंद्र बिंदु रहा। सभी युवाओं ने संकल्पित होकर भारतीय जनता पार्टी को समर्थन देने का नारा दिया एवं हजारीबाग के लिए रवाना हुए, जहां नियोजनालय का घेराव कर सभी आक्रोश प्रदर्शन करेंगे। इस न्याय मार्च में भाग लेने वालों में जेरुआ डी मुखिया राजकुमार, रंजीत स्वर्णकार, नीरज राय, विशाल वर्मा, मनोज सिंह, नागेश्वर वर्मा, नागेंद्र वर्मा, सुनील गुप्ता, सुरेश स्वर्णकार आदि शामिल थे।
भारतीय जनता युवा मोर्चा प्रदेश झारखंड के निर्देशानुसार आज हम सभी रोजगार न्याय मार्च के लिए हजारीबाग के लिए कूच कर रहे हैं। Giridih से दो सौ की संख्या में युवा मेरे नेतृत्व में आज हजारीबाग के लिए कूच कर रहे हैं, जहां पे प्रमंडल स्तरीय धरना प्रदर्शन है, विरोध प्रदर्शन है इस युवा विरोधी सरकार के खिलाफ, झारखंड सरकार के खिलाफ, जिन्होंने युवाओं को ठगने का काम किया है। चाहे किसी भी प्रकार की नियुक्ति की परीक्षा हो, चाहे किसी प्रकार के रोजगार संबंधित योजनाएं हो, किसी भी काम को यह सरकार सफलतापूर्वक नहीं कर पाई है, किसी भी काम को पारदर्शिता से यह सरकार नहीं कर रही है। उसी के विरोध में सभी युवा साथी एक साथ एकत्र होकर हम लोग हजारीबाग के लिए कूच कर रहे हैं, इस भ्रष्टाचारी खिलाफ सरकार के खिलाफ जोरदार मोर्चा निकालने के लिए।
मनीष भैया जिंदाबाद, मनीष भैया जिंदाबाद।
प्लस टू उच्च विद्यालय पचम्बा में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी के द्वारा सात सौ अस्सी बालिकाओं के बीच साइकिल का किया गया वितरण। GAIL India limited New Delhi C S R से जिला को करवाया गया है साइकिल उपलब्ध। Giridih बेंगाबाद एवं गांधी प्रखंड के छात्राओं को मिला इसका लाभ।
कला संगम Giridih के तत्वाधान में आयोजित तीन दिवसीय नाटक, शास्त्रीय नृत्य, लोक नृत्य प्रतियोगिता का हुआ समापन। बेहतर प्रदर्शन करने वाले कलाकारों को किया गया सम्मानित। जगदीश प्रसाद कुशवाहा की स्मृति में हर साल किया जाता है कार्यक्रम। आगामी लोकसभा चुनाव में मतदाता भागीदारी बढ़ाने के उद्देश्य से सिविल कोर्ट में किया गया जागरूकता कार्यक्रम। कर्मियों को दिलवाया गया मतदाता प्रतिज्ञा शपथ का पाठ। डी सी ने बार एसोसिएशन के प्रतिनिधियों के साथ की बैठक। सरस्वती शिशु विद्या मंदिर में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने विद्यालय में दो भवन का की शिलान्यास। प्रधानाचार्य आनंद कमल ने मंत्री को पुष्प गुच्छ देकर किया स्वागत। कई गणमान्य लोगों की रही उपस्थिति। और बुढ़ियाडीह में श्री श्री एक सौ आठ श्री अंजनी पुत्र बालाजी मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा सा पंच दिवसीय यज्ञ की हुई शुरुआत। निकाली गई भव्य जल यात्रा, कथा और रामलीला का भी किया गया आयोजन। पंद्रह मार्च को होगा यज्ञ की समाप्ति।
आज के अंक में बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक के लिए दीजिए पूरी टीम को इजाजत। धन्यवाद।